नमो नमः। sanskritnidhi चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम कक्षा आठ के लिए निर्धारित संस्कृत पाठ्य पुस्तक sanskrit ratnam का पंचदश पाठ पढ़ेंगे, जिसका शीर्षक है meenasyavaishisthyam। मीन कहते हैं मछली को, तो मीनस्य अर्थात मछली का, वैशिष्ट्यम अर्थात वैशिष्ट्य विशेषताएं, मछली की विशेषताएं। तो पहले देखते हैं इस पाठ का हिंदी अनुवाद। तो आपको पहले मैं बता दूं, हम शुरू करें उससे पहले बता दूं कि यदि आप इस पाठ से पहले के पाठों के वीडियो देखना चाहते हैं तो वे अपलोड किए जा चुके हैं। उनका लिंक आपको नीचे इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप वहां जाकर उसको देख सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। किम भवन्तः जानन्ति मीनस्य विशिष्टं परिचयम्? किम अर्थात क्या, भवन्तः आप सब लोग, जानन्ति जानते हैं, मीनस्य मछली का, विशिष्टम परिचय विशिष्ट परिचय, कि क्या आप सब लोग मछली का विशिष्ट परिचय जानते हैं। विशिष्ट अर्थात विशेष, तो क्या आप सब लोग मछली का विशेष परिचय जानते हैं? आगच्छन्तु आओ, मीनस्य किम वैशिष्ट्यम मछली का क्या वैशिष्ट्य अर्थात मछली की क्या विशेषताएं, अस्मिन इस विषय पर विचारम कुर्मः विचार करते हैं कि आओ मछली का क्या वैशिष्ट्य है इस विषय पर विचार करते हैं। संस्कृत में जो मीन शब्द है वह पुल्लिंग है। इसी प्रकार मछली को मत्स्य भी कहा जाता है, वह भी पुल्लिंग में होता है। तो इस प्रकार से जो संस्कृत में जो मछली है उसको पुल्लिंग रूप में बताया है। संसारे मीनः संसार में मीनः अर्थात मछली, एकः तादृशः जीवः एक ऐसा जीव अस्ति है, यह जो शयन समये शयन अर्थात सोने के समय पर, अपि भी नयन पिधानम, पिधानम का अर्थ होता है बंद करना और नयन नेत्र आंख, नयन पिधानम आंख बंद न करोति नहीं करता है। कि संसार में मछली एक ऐसा जीव है, अस्ति है, जो सोने के समय पर भी आंख बंद न करोति नहीं करता है। तस्य उसका कारणम किम उसका कारण क्या है कि वो सोने के समय भी आंख बंद नहीं करता है, उसका कारण क्या है? अस्य कारणम अस्ति इसका कारण है यत् कि मीनस्य नयने तु भवतः, मीनस्य अर्थात मछली के नयने नेत्र आंख, नयने क्यों कहा है? क्योंकि नेत्र दो होते हैं, तो और नयन शब्द जो है वो नपुंसकलिंग का है। तो फल की भांति इसके रूप चलेंगे, फलम एक वचन में, फले द्विवचन में, तो नयनम नयने द्विवचन में। तो दो नेत्र हैं इसलिए नयने शब्द का प्रयोग हुआ है द्विवचन में। तो इसका कारण है कि मीनस्य अर्थात मछली के नयने नेत्र तु भवतः, नेत्र तो होते हैं और क्योंकि नयन दो हैं तो क्रिया भी द्विवचन की है, भवती भवतः, इस तरह से। तो इसका कारण है कि मछली के नेत्र तो होते हैं किंतु पक्ष्म न भवती। पक्ष्म कहते हैं पलक को, जो हमारी आईलिड्स होती हैं वो। तो कि उसके नेत्र तो होते हैं किंतु पक्ष्म न भवती अर्थात पलकें नहीं होती हैं। अतः इसलिए यदा स्वपीति जब सोती है, तदा तब अपि भी नयने उद्घटिते तिष्ठतः, नयने अर्थात उसकी आंखें उद्घटिते खुली हुई तिष्ठतः रहती है। यही कारण है कि जब मछली सोता है तो उसकी नेत्र भी खुले रहते हैं। मीनस्य इतो अपि एकम अंगम कर्णः न भवति। मीनस्य अर्थात मछली का इतो अपि और भी एकम अंगम एक अंग कर्णः कान न भवति नहीं होता है। कि मछली का और भी एक अंग कान नहीं होता है अर्थात उसके पलकें नहीं होती, जिस कारण से वो सोते समय उसकी आंखें खुली ही रहती हैं। और इसके अतिरिक्त एक और अंग है कर्ण अर्थात कान, वो भी उसके नहीं होता। इतो अपि का अर्थ होता है और भी। यद्यपि तस्य शिरसि, यद्यपि उसके सिर पर एव ही किमपि तादृक यंत्रम, कोई तादृक वैसा यंत्रम भवति यंत्र होता है, यस्य साहाय्येन जिसकी सहायता से सह वह श्रोतुम शक्तः भवति, वह सुनने में समर्थ होता है। परम अति न्यूनम किंतु अत्यधिक न्यून अर्थात अत्यधिक कम, कि उसके कि यद्यपि उसके सिर पर ही कोई वैसा यंत्र भवती होता है जिसकी सहायता से वह सुनने में समर्थ होता है, परम किंतु अति न्यूनम अर्थात बहुत कम, कि जो मछली है उसके पास कान भी नहीं होता है, फिर भी उसके सिर पर ऐसा कोई यंत्र होता है जिसकी सहायता से वो सुनने में समर्थ तो होता है किंतु बहुत ही कम ध्वनि को वो सुन सकता है, बहुत ही थोड़ी सी ध्वनि वो सुन सकता है। मीने स्पर्शेन अवगमनस्य शक्ति भवति। मीने अर्थात मछली में स्पर्शेन, स्पर्श से अवगमनस्य, अवगमन अर्थात समझना। तो मछली में स्पर्श से अवगमनस्य अर्थात समझने की शक्ति भवती, शक्ति होती है। तो मछली में स्पर्श करके समझने की शक्ति होती है। को अपि मीनः, कोई भी मछली, किमपि वस्तु, किसी भी वस्तु को लेश मात्रम अपि थोड़ा सा भी संस्पृश्य छू करके ज्ञातुम शक्नोति, ज्ञातुम अर्थात जानने में समर्थ होता है कि किम मित्रम कह च शत्रु, कि कौन मित्र है और कौन शत्रु है। अर्थात उनकी जो स्पर्श की जो शक्ति होती है वो बहुत अधिक होती है कि वो एक थोड़ा सा किसी भी वस्तु को थोड़ा सा छूकर की भी वो पता लगा सकता है कि वो उसका मित्र है या वो उसका शत्रु है। तो कि कोई भी मछली किमपि वस्तु, किसी भी वस्तु को लेश मात्रम अपि थोड़ा सा भी संस्पृश्य छू करके ज्ञातुम शक्नोति, जानने में समर्थ होता है किम क्या मित्रम, कि कौन मित्र है, क्योंकि मित्र शब्द नपुंसकलिंग होता है इसलिए किम का प्रयोग हुआ है मित्र के जो विशेषण है उसमें, और कह चह शत्रु, और क्योंकि शत्रु शब्द पुल्लिंग का है तो कह में पुल्लिंग का ही प्रयोग हुआ है, वो उसका विशेषण है। तो और कि कौन शत्रु है। यदि शत्रु यदि शत्रु तर्हि समान शक्ति संपन्न अथवा शक्तिशाली, कि यदि शत्रु समान शक्ति संपन्न है अथवा शक्तिशाली है, कि उनको उसको छू करके ये पता चल जाता है कि वो जो शत्रु है, अगर वो शत्रु है तो वो उनके समान शक्ति वाला है या उनसे शक्तिशाली है, ये भी उनको ज्ञात हो जाता है कि यदि शत्रु है तो समान शक्ति संपन्न है अथवा शक्तिशाली है। तरही का अर्थ होता है तो। आगे है मीनस्य नासिका अपि न भवति। मीनस्य अर्थात मछली के नासिका कहते हैं नाक को, कि मीन के मछली के नाक भी नहीं होती, तथापि फिर भी घ्राणस्य शक्ति भवति। घ्राण कहते हैं सूंघना, तो कि फिर भी सूंघने की शक्ति होती है। घ्राणेन, घ्राणेन अर्थात सूंघने से या सूंघने की शक्ति से सह वह शत्रु मित्रयोः, शत्रु और मित्र का ज्ञानम करोति, ज्ञान करता है। कि सूंघने की जो शक्ति है, हालाँकि उसके पास नाक नहीं होती है, फिर भी उसके पास सूंघने की शक्ति होती है और इसी सूंघने की शक्ति के द्वारा वह अपने शत्रु और मित्र का ज्ञान करता है। महद आश्चर्य, महान आश्चर्य कि नाक भी नहीं है, कान भी नहीं है, आँखें भी हमेशा खुली रखता है सोते समय। प्रश्न उत्पद्यते, अब प्रश्न उठता है या उत्पन्न होता है, यत् कि यदि मीनस्य नासिका न भवति तर्हि श्वासं कथं स्वीकरोति।
कि अब यहाँ प्रश्न उत्पन्न होता है कि यदि मछली के नासिका अर्थात नाक नहीं होता है तर्हि तो श्वासम कथम स्वीकरोति। श्वासम अर्थात श्वास प्राणवायु, श्वास कथम कैसे स्वीकरोति स्वीकार करता है। जले बहवः पदार्था, जल में बहवः अर्थात अनेक पदार्थ मिश्रिताः भवन्ति, मिश्रित होते हैं। कि जल में अनेक पदार्थ मिश्रित होते हैं या मिले हुए होते हैं, तेषु प्राणवायु भवति, ये अपि नहीं होगा यहाँ पर, उनमें प्राणवायु है या होता है। मीनस्य गलः सर्वदा कंपते, मीनस्य अर्थात मछली के गलः जो उसके गिल्स होते हैं, गलफड़े, तो मछली के गलफड़े सर्वदा सदैव कंपते अर्थात हिलते रहते हैं, कंपित होते रहते हैं। तस्य कारणम, इस कारण अस्ति, उसका कारण है मीनः जले जल, मीने गले, मीनः गले जलम पूरयति, कि उसका कारण है कि मछली के गले अर्थात जो उसके गलफड़े हैं उनमें जलम पूरयति, जल पूरित रहता है। मीनस्य गले विशिष्टाः शिराः भवन्ति, मीनस्य अर्थात मछली के गले अर्थात गलफड़ों में विशिष्टाः विशेष शिराः अर्थात वो जो कुछ शिराएँ होती है उसमें कुछ नर्व्स होती हैं, तो मछली के गलफड़ों में विशेष शिराएँ होती हैं या भी जिनसे जल में मिश्रित प्राणवायु मीनः चूषति, जिससे जल में मिश्रित प्राणवायु को मछली चूसता है या लेता है। तो देखिए कैसे वो श्वास लेता है, फिर से देखिए इसको कि जल में अनेक पदार्थ मिश्रित होते हैं, उनमें प्राणवायु होता है। मछली के गलफड़े सर्वदा सदैव कंपित होते हैं। तस्य कारणम अस्ति, उसका कारण है कि मछली के गलफड़े जलम पूरयति, जल को भर देते हैं, पूरयति अर्थात भर देते हैं। मीनस्य गले मी मछली के गलफड़ों में विशेष शिराएँ होती है जिनसे जल में मिश्रित प्राणवायु को मछली चूसता है। तो ये था इस पाठ का हिंदी अनुवाद और ये है पाठ के अंत में आए हुए कुछ शब्दार्थ। अब देखते हैं इस पाठ का अभ्यास कार्य। पहला प्रश्न है, प्रश्नानाम उत्तराणि लिखत, अर्थात प्रश्नों के उत्तर लिखो। पहला है, मीनः शयन समये अपि नयनं पिधानं न करोति किमर्थम, कि मछली सोने के समय पर भी नेत्र बंद नहीं करता है, किस लिए, अर्थात क्यों, क्या कारण है। तो अस्य कारणम अस्ति यत् मीनस्य नयने तु भवतः किन्तु पक्ष्म न भवति। मीनस्य कर्णः भवति न वा, कि अर्थात मछली के कान होते हैं अथवा नहीं, तो मीनस्य कर्णः न भवति। मीनस्य नासिका भवति न वा, मीनस्य नासिका न भवति। मीनः श्वासः कथं, मीनः कथं श्वासं स्वीकरोति।
जले बहवः पदार्थाः मिश्रिताः भवन्ति, तेषु प्राणवायुः भवति। मीनस्य गले सर्वदा कम्पते, तस्य कारणम् अस्ति मीनः गले जलं पूरयति। मीनस्य गले विशिष्टा शिरा भवन्ति, याभिः जले मिश्रितं प्राणवायुं मीनः चूसति। प्राणवायु कस्मिन् मिश्रितः कस्, कस्मिन् मिश्रितः भवति? प्राणवायु जले मिश्रितः भवति। तो ये था इनके प्रश्नोत्तर। फिर है रिक्त स्थानानि पूरयत, अर्थात पाठ में से कुछ वाक्य लिए गए हैं, उनका रिक्त स्थान आपको पूर्ण करना है। पहला है, मीनः यदा स्वपीति तदा अपि नयने उद्घटिते तिष्ठतः। तस्य शिरसि किमपि तादृक् यन्त्रं भवति। यन्त्रस्य साहाय्येन सः श्रोतुं शक्तः भवति। नासिकां विना अपि घ्राणस्य शक्तिः भवति। जले बहवः पदार्थाः मिश्रिताः भवन्ति। अगला है, एतेषु शब्देषु का विभक्ति किम वचनम च अस्ति? कि नीचे लिखे गए शब्दों में कौन सी विभक्ति है, कौन सा वचन है, लिखिए। पहला है जानन्ति, ये क्रियापद है जिसमें प्रथम पुरुष बहुवचन है। अस्मिन् सप्तमी विभक्ति एक वचन, संसारे सप्तमी विभक्ति एक वचन, मीनस्य षष्ठी विभक्ति एक वचनम, शिरसि सप्तमी विभक्ति एक वचनम, यस्य षष्ठी विभक्ति एक वचनम, मीने सप्तमी विभक्ति एक वचनम, तेषु सप्तमी विभक्ति बहुवचनम। अगला है एतेषां शब्दानाम एक वचनस्य रूपम लिखत। नीचे कुछ बहुवचन के शब्द लिखे गए हैं, उनके आपको एक वचन का रूप लिखना है। पहला है भवन्तः भवान, जानन्ति जानाति जानति, आगच्छन्तु आगच्छतु, कुर्मः करोमि, शक्नुवन्ति शक्नोति, भवन्ति भवति, कुर्वन्ति करोति, पूरयन्ति पूरयति, तिष्ठन्ति तिष्ठति, मिश्रितानि मिश्रितम्। अगला है उचित क्रियापद द्वारा वाक्यानि पूरयत, कि उचित क्रियापद दिए गए हैं ऑप्शन के साथ, उनमें से आपको उचित क्रियापद वाक्य के लिए लिखना है। राकेशः लेखन्या लिखति, सुकन्या नयनाभ्यां पश्यति, संजीवः रामेण सह गच्छति, सरोजः चन्द्रं पश्यति, अब्दुल्लः अब्दुलः मोदकं ददाति। अगला प्रश्न है, एतेषां शब्दानाम् अर्थं लिखित्वा वाक्य प्रयोगं कुरुत, कि नीचे कुछ शब्द लिखे गए हैं उनका अर्थ लिख करके वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो पहला शब्द है स्वपीति, जिसका अर्थ है सोता है। शिशु शय्याम स्वपीति, शिशु शैया पर सोता है, बिस्तर पर सोता है। भवती होता है। संध्या काले बहु सम्मर्दः भवति, कि शाम के समय में बहुत भीड़ होती है। सम्मर्दः अर्थात भीड़। तिष्ठतः बैठते हैं, दो जनों के लिए प्रयोग होता है। तिष्ठतः द्विवचन का रूप है, तिष्ठति तिष्ठतः, इस प्रकार से। तो तौ आसंदिकायाम तिष्ठतः, तौ अर्थात वे दोनों आसंदिकायाम कुर्सी पर बैठते हैं।
शक्नोति अर्थात समर्थ अर्थ में आता है कि वह ऐसा कर सकता है, इस प्रकार से सकना अर्थ में आता है, समर्थ अर्थ में। बालकः कार्यं कर्तुम शक्नोति, बालक कार्य करने में समर्थ है, इस प्रकार से। तो ये था इस पाठ का हिंदी अनुवाद और अभ्यास कार्य। यदि आपको पाठ से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए विषय के साथ। जय तु संस्कृतम।